नमस्कार साथियों, और ये जो है ना Pariksha Manthan से ये सेट लिया है मैंने। ये बुक आप देख रहे हैं, ये Pariksha Manthan है, काफ़ी फेमस बुक हो गई है ये खास करके अभी। तो चलिए इसमें से जो है ना, इसमें सेट देखते हैं, इसके सेट पाँच सेट दिए हैं इन्होंने। तो पाँच सेट को जो है ना एग्जामिनेशन से बहुत पहले, लगभग एक सप्ताह पहले मैं कवर कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और जिस प्लेलिस्ट में ये वीडियो मैं डाल रहा हूँ ना, उस प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे सेट्स बना के दिए हैं। अगर उन सारे सेट्स को भी और साथ में करंट अफेयर्स को जो मैंने इसी चैनल पे दिए हैं उसको भी देख लेते हैं तो प्री में कोई समस्या नहीं आएगी, प्री आराम से निकल जाएगा, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी कई सारे लोग हैं जो बहुत लंबी लंबी क्लासेस ले रहे हैं, तो उनमें कंटेंट देखिए, अगर कंटेंट सही नहीं है तो उस वीडियो को स्किप करके आगे बढ़िए। चलिए मैं बिना समय गवाए शुरू करता हूँ। तो ये सॉल्व है, प्री सॉल्व है, मैंने इसको पहले ही सॉल्व कर रखा है क्योंकि बहुत कम समय है लोगों के पास, तो इस एक समय से एक तरह से रिवीजन कर लीजिए इसका। हाल ही में किस देश ने भारत को अनुमानतः पंद्रह डॉल पंद्रह मिलियन डॉलर मूल्य की 250 प्राचीन वस्तुएं लौटाई है? तो ये लौटाई है अमेरिका ने। बिहार के किस स्थान पर कछुओं के लिए अपनी तरह के पहले पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो ये उद्घाटन किया गया है भागलपुर में। हाल ही में एनटीपीसी ने अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? ये समझौता किया इंडियन ऑयल के साथ। बिहार के कोसी रेल महासेतु मेगा ब्रिज की लंबाई कितनी है? तो ये होगी 1.9 किलोमीटर, लगभग 2 किलोमीटर के बराबर है, लेकिन एग्जैक्ट आंकड़ा कई बार बीपीएससी पूछती है, तो ये है 1.9 किलोमीटर। हाल ही में यूएई और बहरीन ने लाल सागर में किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास में हिस्सा लिया? तो ये लिया है इजराइल के साथ, अपने हॉस्टाइल कंट्री के साथ उसने लिया है। समझिए अपने आप में बहुत बड़ा बदलाव है ये। बिहार के किस रेलवे स्टेशन में पीएम मोदी ने diesel electric multiple unit train को हरी झंडी दिखाई है? तो ये दिखाई है सुपौल में। हाल ही में भारत और किस देश के बीच संसद मैत्री संघ को फिर से शुरू किया गया है? तो ये श्रीलंका के साथ शुरू किया गया है। निम्नलिखित में कौन बिहार का पहला रामसर स्थल है? तो यह काबरताल आर्द्रभूमि, कबरताल लिखा हुआ है, कावरताल है या कांवरताल भी कई बार जगह लिखा हुआ रहता है। आ, ये बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ये। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के अनुसार हाल ही में कुल कितने देश भारत के कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रमाण पत्र को पारस्परिक रूप से मान्यता देने पर सहमत हुए हैं? तो छियानवे छियानवे देश सहमत हुए हैं। बिहार में कोइलवर पुल किस नदी पर स्थित है? यह है सोन पर। कौन सी फार्मा कंपनी भारत में मोल्क्सवरी ब्रांड नाम के तहत मर्क की कोविन पिल लॉन्च करेगी? तो ये सन फार्मा करेगी इसको। बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है पंकज त्रिपाठी को। निम्न में से किस कौन सा देश क्वाड से संबंधित नहीं है? देखिए ऑस्ट्रिया नहीं है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत जापान वगैरह है, तो ऑस्ट्रिया नाम देकर के कंफ्यूज किया गया है, तो कंफ्यूज नहीं होना है।
बिहार के उस बच्चे का नाम बताइए जिसे ऑस्ट्रेलियाई मास्टर शेफ में शीर्ष दस प्रतियोगियों में शामिल स्थान मिला है। तो यह है Dev Mishra. Bondage human rights and development के लेखक कौन है? तो यह है लक्ष्मीधर मिश्रा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने निर्माण कार्यों में लगे श्रमिकों की सहायता के लिए श्रमिक मित्र योजना शुरू की है? तो ये की है दिल्ली ने। मिसिज एशिया यूनिवर्स 2020 ऋचा कुमारी किस भारतीय राज्य से संबंधित है? ये संबंधित है बिहार से। हाल ही में वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी leads logistics ease across different states 2021 report के अनुसार कौन से भारतीय राज्य ने लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक पर अपना शीर्ष स्थान बनाए रखा है? तो ये किया है गुजरात ने। बिहार विधानसभा में आचार समिति का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है सुशील कुमार मोदी को। हाल ही में केंद्रीय उड्डयन मंत्रालय ने हवाई अड्डा आर्थिक नियामक प्राधिकरण अधिनियम 2008 एरा के तहत भारत के किस हवाई अड्डे को प्रमुख हवाई अड्डा घोषित किया है? तो देखिए, ये है श्रीनगर हवाई अड्डा, इसको घोषित किया गया है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, प्रादेशिक ग्रामीण बैंकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए, इसमें इनके उद्देश्य में से एक उद्देश्य शहरी क्षेत्रों की ओर ग्रामीण जमाओं के बहिर्वाह को नियंत्रित करना है। तो एक ही सही है, दूसरे को देखेंगे नहीं। वृद्धिशील पूंजी उत्पाद अनुपात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए, इसमें भी केवल एक है तो उसी को देखेंगे। यह सकल घरेलू उत्पाद में वार्षिक वृद्धि के सापेक्ष वार्षिक निवेश का अनुपात है। भारत में गैर निष्पादित परिसंपत्तियां यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी एनपीए की आशंका को कम करने हेतु तो निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाविधि या क्रियाविधियां की जा सकती है? तो देखिए, लोक अदालतों की ओर रुख करना हो सकता है और एनपीएज की बिक्री हो सकती है। देश एबीसी की जीडीपी उसके जीएनपी से कम है। दिए गए कथनों में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त निगमन प्रस्तुत करता है? तो देखिए, ये है कि एबीसी देश के बाहर घरेलू कंपनियों द्वारा अर्जित आय विदेशी कंपनियों द्वारा एबीसी देश के भीतर अर्जित आय से ज़्यादा है। National common mobility card NCMC को रखने वाला एक भारतीय निवासी इसका प्रयोग निम्नलिखित में से किसका या किनका भुगतान करने हेतु कर सकता है? तो मेट्रो या बस यात्रा के लिए भुगतान कर सकता है, राजमार्गों पर चुंगी के लिए और खुदरा खरीद के लिए, तीनों पर यह काम कर सकता है। भारत सरकार द्वारा राजस्व का प्रधान स्रोत है तो यह अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स है ना। काफ़ी व्याख्या हो सकती है लेकिन सीधा चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। विभाजन के कारण भारत का कौन सा उद्योग सबसे ज़्यादा बुरी तरह से प्रभावित हुआ? तो यह है जूट तथा रुई उद्योग। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस वर्ष किया गया? तो उन्नीस सौ बावन में किया गया। खुले बाजार की क्रियाएं किस नीति का अंग है? यह साख नीति का।
स्टैगफ्लेशन क्या होता है? तो मंदी के साथ मुद्रास्फीति को स्टैगफ्लेशन बोलते हैं। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? यह है वाशिंगटन डीसी में। फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन थे वी, वी कुरियन, वर्गीस कुरियन पूरा नाम है इनका। मुंबई स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना हुई, ये हुई थी 1875 में। इनमें कौन सा फसल नगद फसल नहीं है? तो यह ज्वार, ज्वार नगद फसल नहीं है। किस एजेंसी के द्वारा भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया जाता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। उन्नीस सौ उनहत्तर में बैंकों के राष्ट्रीयकरण के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? कौन था? दरअसल, दरअसल ये प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। उस समय में इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीयकरण किया था, इसके अलावा किसी और की हिम्मत भी नहीं थी। भुगतान संतुलन में शामिल है तो देखिए केवल वस्तु और सेवाओं का एक चालू खाता, केवल वित्तीय संपत्ति का एक पूंजी खाता और केवल आधिकारिक निपटान खाता। केवल केवल हटा दीजिए, ये तीनों ही शामिल हैं इसमें। विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है? तो सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र, इसका मतलब हुआ। पंचायती राज संस्थाओं को 29 कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो अनुच्छेद 243 जी के तहत इसको दिया गया है। नागरिक, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ? 11 दिसंबर 2019 को पारित हुआ था ये। पर्यावरण परिस्थिति का जैविक घटक क्या है? तो यह वनस्पति। पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का भौतिक घटक क्या है? तो यह प्रवाहित जल। जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है पारिस्थितिकी। इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो सबसे पहले टॉन्सले ने इसका इस्तेमाल किया था। वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में सम्मिलित किया जाता है? तो यह अपघटनकर्ता। जलवायु परिवर्तन से सर्वाधिक प्रभावित होने वाले देशों की सहायतार्थ किसे बनाया गया है? तो ग्रीन क्लाइमेट फंड को। वनों को नष्ट करने का कुप्रभाव क्या पड़ता है? तो मृदा अपरदन पर इसका कुप्रभाव पड़ता है। पहाड़ों पर काफ़ी नमी व जल होता है, फिर भी यहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं? तो ढलान के कारण पानी बह जाता है और पौधों द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता है। प्राकृतिक परिस्थिति तंत्र का उदाहरण क्या है? तो यह झील। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? तो यह खेत। लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? तो यह प्रवाल भत्ती। पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक व अजैविक घटकों को कौन जोड़ते हैं? तो ये जोड़ते हैं कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ, इसको जोड़ते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करता है? जलवायु संबंधित कारक इसको निर्धारित करते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के पादपों व प्राणियों के परस्पर संबंधों का आधार क्या है? तो यह पोषण संबंध। प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कौन बदलते हैं? ये बदलते हैं द्वितीय उपभोक्ता। पारिस्थितिकी तंत्र के स्वपोषी घटक कौन होते हैं? ये होते हैं पादप।
हरे पौधों को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? तो उनको उत्पादक बोलते हैं। मरुस्थली भवन किसे, किससे होता है? तो बहुत उच्च तापमान एवं कम वर्षा के कारण जो है बहुत सारी मिट्टी मरुस्थल में बदल जाती है। अपघटक जीवों का उदाहरण कौन है? तो यह है कवक। बैक्टीरिया किस श्रेणी में सम्मिलित हैं? ये अपघटक हैं, बैक्टीरिया अपघटन करते हैं। भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार मौजूद है? तो यह है केरल में, समुद्र तटों पर खास करके। पश्चिम बंगाल की सीमाएं किन देशों के साथ लगी हुई है? तो तीन देशों के साथ लगी हुई है पश्चिम बंगाल की, मैप में देख लीजिएगा। कौन सा राजस्थान का मरुस्थलीय जिला नहीं है? कोटा नहीं है, कोटा हरा भरा क्षेत्र है। किस राज्य में सबरीमाला मंदिर स्थित है? केरल में है सबरीमाला मंदिर, खास करके महिलाओं वाले इशूज़ को लेकर के ये काफ़ी चर्चा में रहा है। अयप्पा जी का मंदिर है ये। भारत में किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो गुजरात की। भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान है तो यह पश्चिमी घाट। भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? यह त्रिपुरा। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है कर्नाटक। सिंह, जिराफ, बाइसन जैसे जानवर घास स्थल में मुख्यतः पाए जाते हैं। राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह देहरादून में। भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? यह उष्ण कटिबंधीय वन। पारिस्थितिकी तंत्र संतुलित बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए? तो 33.3 प्रतिशत होने चाहिए। मध्य प्रदेश के शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये तेंदुआ और चीतल के लिए प्रसिद्ध है। ये आजकल चर्चाओं में रहा है ये, इसलिए प्रश्न बना है। यह एकमात्र अभ्यारण्य है, यहाँ कश्मीरी मृग महामृग पाया जाता है। तो यह दाचीग्राम, दाचीग्राम में कश्मीरी महामृग पाए जाते हैं। कोगटी वन्य पशु विहार विहार किस राज्य में है? तो यह है हिमाचल में। साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु कौन सा है? तो यह शेर की पूंछ जैसा मैकाक्यू, ये बंदर है। नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में है? यह कर्नाटक में। भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? यह है राजस्थान में। सुंदरवन के जंगल को क्या कहा जाता है? तो मैंग्रोव वन उसको बोलते हैं। भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है देहरादून में। भारत शासन अधिनियम 1935 को चार्टर ऑफ स्लेवरी किसने कहा? तो ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। अठारह सौ छियासठ ईस्वी में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था? यह किया था दादा भाई नौरोजी ने। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प लिया था? ये लिया था 1940 में। निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जोड़ने का विरोध किया था? तो ये किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संस्मरण लिखे थे वो था फिरोज तुगलक। स्वतंत्रता पूर्वक पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? ये किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। किस विधा अधिनियम के द्वारा प्रांतों में दोहरी शासन यानी द्वैत शासन को समाप्त किया गया? तो ये था उन्नीस सौ 1935 में इसको शासन को समाप्त किया गया था। दिल्ली से दौलताबाद राजधानी को स्थानांतरित करने का आदेश दिया था सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने। संविधान सभा में मुस्लिम लीग के कितने सदस्य चुने गए थे? तो ये चुने गए थे तिहत्तर। सातवाहन शासक जिसने अप्रतिहत चक्र तथा दक्षिणा पथपति की उपाधि धारण की थी तो वो था सातकर्णी प्रथम। विद्वान राजशेखर किसके दरबार में दरबारी थे? तो ये थे महेंद्रपाल प्रथम में। बाग ए नीलोफर का निर्माण किस मुगल बादशाह ने करवाया था? ये करवाया था बाबर ने। निम्नलिखित मुस्लिम शासकों का सही कालानुक्रम उनके नामों के दिए गए कूट से चुनिए। देखिए बहुत सिंपल है, इसको चुनना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, है ना, कि कौन कैसे था। अपना इसको चुन लीजिएगा। और मैंने एक फार्मूला भी बताया था, गुल खिले तो सांस लो, आप देख लीजिएगा इसके अकॉर्डिंग। किस कांग्रेस अधिवेशन में भारत सरकार अधिनियम 1935 को स्वीकार किया गया था? तो यह था फैजपुर अधिवेशन। नेहरू लियाकत समझौता कब और किससे संबंधित था? यह था 1950 अल्पसंख्यकों की सुरक्षा से। इनमें से कौन 1940 के पाकिस्तान प्रस्ताव में शामिल नहीं था? तो देखिए मोहम्मद इकबाल उस समय नहीं थे 1940 वाले में। पंडित राज जगन्नाथ निम्न में से किस मुगल बादशाह के दरबार में राजकवि थे? तो ये शाहजहां के टाइम में थे। राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने के में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वह थे। तो देखिए चोल तो नहीं था, गुर्जर, प्रतिहार और राष्ट्रकूट तीनों था। चोल का हम जानते हैं दक्षिण भारत में डोमिनेट कर रहे थे, ये तीनों थे गुर्जर, प्रतिहार और राष्ट्रकूट। अल-बिरूनी की किताबुल हिंद निम्न में से किस भाषा में लिखी गई थी? तो ये लिखी गई है अरबी में। अल-बिरूनी ने अरबी में लिखा है। निम्नलिखित में से कौन सी कृति राजा राममोहन राय द्वारा रचित नहीं है? तो the destiny of human life ये नहीं है। बाकी और किताबें हैं a gift to monotheist, the precepts of Jesus और गौड़ीय व्याकरण। 1861 के भारत परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए ये है कि इस अधिनियम ने मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी को विधायी शक्तियां पुनः देकर विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत की। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अठारह सौ बिरानवे के अधिनियम के संदर्भ में सही नहीं है? तो देखिए जो सही नहीं है उसी को देखेंगे। तो इसमें है कि इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था की स्थापना की गई है, सही नहीं है। बाकी जो सही है उसको भी एक बार देख लेना ज़्यादा सही रहेगा। खैर आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? भीमराव अंबेडकर जी को। आधुनिक मनु की संज्ञा दी गई है भीमराव अंबेडकर जी को। निम्नलिखित में से किस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है? तो यह उन्नीस सौ नौ का अधिनियम। सांप्रदायिक निर्वाचक निर्वाचन का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड मिंटो को। किस अधिनियम के तहत प्रेसिडेंसी कॉरपोरेशन विश्वविद्यालयों और जमींदारों के लिए अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया? यह था उन्नीस सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम। संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या थी, तो ये थी थर्टी थ्री।
संविधान सभा के सदस्यों में महिलाएं सदस्यों की संख्या थी पंद्रह। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के उपाध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य थे सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। भारतीय संविधान सभा को किसने हिंदुओं का निकाय कहा था? ये कहा था लॉर्ड विस्काउंट ने। भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। इनको चुना गया चौबीस जनवरी उन्नीस, इनको चुना गया था चौबीस जनवरी 1950 को। संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई? तो 24 जनवरी 1950 को, और उसी दिन चुना गया था इनको राष्ट्रपति। निम्नलिखित में से कौन सा कथन 1909 के मार्ले मिंटो सुधार के संदर्भ में सही नहीं है? जो सही है उसको देख लीजिए, जो सही नहीं है उसको मैं बता देता हूँ कि इस कानून के तहत भारत सचिव की परिषद का गठन किया गया, जो एक निगमी निकाय थी। ये कुछ भी दे दिया है, इसको मत देखिएगा ज़्यादा। भारत शासन अधिनियम 1919 के समय भारत के राज्य सचिव थे, ये थे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड। निम्नलिखित में से किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है? तो यह है 1919 का अधिनियम। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत सरकार अधिनियम 1919 के संदर्भ में सही नहीं है? देखिए जो सही है उसको देख लीजिएगा, जो सही नहीं है इसके अकॉर्डिंग वो है इसके तहत पृथक निर्वाचन के आधार पर मुस्लिमों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया। मेघाच्छन्न रात की अपेक्षा निर्मल रात अधिक ठंडी होती है, इसका कारण है विकिरण। किस परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके न्यूक्लियस के प्रोटॉनों की संख्या पर। तार केबलों के स्थान पर प्रकाशित तंतुओं का प्रयोग किया जाता है क्योंकि उन्हें वर्धन की आवश्यकता नहीं होती है। निम्नलिखित में से किसमें सिल्वर नहीं होता है? तो जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता है, ठीक है ना, ये समझ लीजिए, किसी चीज़ से उसको याद कर लीजिए। एक रबड़ की गेंद को दो मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है, यदि प्रतिक्षिप्त होने के बाद कोई भी ऊर्जा और वेग का नुकसान नहीं होता है तब कितनी ऊंचाई तक वह ऊपर उठेगी? दो मीटर तक चली जाएगी वापस। जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं बायोनिक्स। बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये गुरुत्वीय बल पर काम करता है। ये स्प्रीन का रासायनिक नाम है एसिटिक सैलिसिलिक एसिड। किस चट्टान के किनारे एक खड़ा एक आदमी एक पत्थर को किसी गति से सीधा ऊपर की ओर फेंकता है, फिर वह एक अन्य पत्थर को उसी गति के से नीचे की ओर फेंकता है। उस दोनों पत्थरों की गति का अनुपात ज्ञात कीजिए जब वे जमीन पर टकराते हैं। एक अनुपात एक होगा, सिंपल है। निम्न में से कौन सा एक जैव उर्वरक का स्रोत है? तो यह है एजोला। एजोला यूज भी किया जाता है बहुत ज़्यादा धान के खेतों में भी कई बार। फोटोग्राफी की फिल्म बनाने के लिए सिल्वर के, के कौन से लवण का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड का। यदि तांबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चांद पर ले जाया जाए तो भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान उतना ही रहेगा। एड्स वायरस क्या होता है? एक सूची आरएनए वायरस होता है ये।
बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं क्योंकि इसमें बाहुल्य है एमाइलेज का। नाभिकीय विखंडन के दौरान श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉनों का अवशोषण करने के लिए प्रयुक्त दो तत्व है, तो बोरोन है और कैडमियम है, इन दोनों का ही इस्तेमाल किया जाता है। अति लघु समय अंतरालों को सही सही मापने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो परमाणु घड़ियों का। अनुवांशिक सूचना का डीएनए से आरएनए का प्रवाह कहलाता है, अनुलेखन कहलाता है ये। औद्योगिक बहिस्रवण द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से अपतृण का उपयोग उपयोगी पाया गया है? तो यह जलकुंभी। एंटी सीरम एक सीरम होता है जिसमें उपस्थित होते हैं, तो यह एंटीबॉडीज। हाल ही में मिले कोरोना वायरस का नया वेरिएंट सबसे पहले किस देश में रिपोर्ट हुआ? तो यह दक्षिण अफ्रीका में। हाल ही में विश्व टेलीविज़न दिवस किस दिन मनाया गया है? तो ये 21 नवंबर को मनाया गया। हाल ही में मिले कोरोना वायरस के नए वेरिएंट को डब्ल्यू एच ओ ने क्या नाम दिया है? तो ये नाम है इसका ओमिक्रॉन। हाल ही में तेईस चौबीस नवंबर को समुद्री सुरक्षा सहयोग पर पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? तो यह किया गया कोलकाता में। किस राज्य की कैबिनेट ने देश की पहली साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को पास किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश ने। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीएसई का अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है विवेक जौहरी को। किस देश ने 22 नवंबर को अमेरिका के और यूनाइटेड किंगडम यूके नामक नया रक्षा गठबंधन के, के साथ एक पनडुब्बी समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ये किया है ऑस्ट्रेलिया ने। फ्रांस काफ़ी नाराज़ हो गया था इससे। किस देश ने हाल ही में लॉन्ग मार्च फोर बी रॉकेट से अपना तीसरा गाओफेन रिकॉर्नेंस उपग्रह लॉन्च किया है? तो ये किया है चीन ने। किस बॉलीवुड अभिनेता को महाराष्ट्र का कोविड वैक्सीन एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है सलमान खान को। राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का अगला प्रमुख निम्न में से किस पूर्व खिलाड़ी को चुना गया है? तो ये चुना गया है वीवीएस लक्ष्मण को। अभी अभी हमने 20 मिनट में ना लगभग 150 प्रश्न को देखा है, सभी प्रश्नों को देखा है, तो अभी 20 मिनट और लगेगा तो हम लोग 150 प्रश्न को और देख लेंगे तो टोटल 300 प्रश्नों का हमारा काम हो जाएगा। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन एंड सेट्स नाम से जो है ना आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। ये सेम प्लेलिस्ट में इस क्वेश्चंस को मैं डाल रहा हूँ, उस प्लेलिस्ट को खोलिएगा ना तो उसमें बहुत सारे पुराने समय के सेट्स और बाकी चीज़ मिलेंगे। उसमें गलतियाँ बहुत कम है। हो सकता है कि देखिए 150 जो प्रश्न है ना उसमें एक प्रश्न में गलती निकलने की संभावना हो सकती है, उसको नेगलेक्ट करके चलिएगा। जो जहाँ है अगर सिर्फ उसी को फॉलो कर लीजिएगा और साथ में करंट अफेयर्स नाम से एक और फोल्डर बना रखा है तो भी आपका बीपीएससी नहीं रुकेगा, BPSC 67 कहीं नहीं रुकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है सहजानंद प्रसाद सिंह को। हाल ही में भारत के कितने वैज्ञानिकों को स्वर्ण जयंती फेलोशिप प्रदान की गई है? सत्रह वैज्ञानिकों को दी गई है।
बिहार क्रिकेट एसोसिएशन ने किस महीने बिहार क्रिकेट लीग का आयोजन किया? तो मार्च 2021 में किया। हाल ही में सत्य नारायण प्रधान को निम्न में से किसका महानिदेशक नियुक्त किया गया है? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का। नवगठित नीतीश कुमार में सबसे कम उम्र के मंत्री कौन है? ये थे मुकेश सहनी, इनकी तो पार्टी खत्म कर दी है, तो मुकेश सहनी उस समय सबसे कम उम्र के थे। वाइस एडमिरल आर हरि कुमार निम्न में से किसके में से किसके अगले प्रमुख होंगे? तो ये होंगे भारतीय नौसेना के प्रमुख होंगे। हाल ही में आयोजित बिहार विधानसभा में नोटा वोटों का प्रतिशत है, तो यह 1.68 प्रतिशत। हाल ही में बिहार ने अफगानिस्तान पर एनएसए स्तरीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। इस शिखर सम्मेलन में कुल कितने देश शामिल हुए? सात देश शामिल हुए। सियासत में सदस्यता के लेखक कौन है? यह है विजय कुमार चौधरी। हाल ही में किस सेना के सेना प्रमुख जनरल प्रभु शर्मा को भारतीय सेना के मानद जनरल रैंक से सम्मानित किया गया है? तो नेपाल के से थे वो। बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2019 के अनुसार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बिहार का रैंक क्या है? छब्बीसवां है। हाल ही में लोक सेवा प्रसारण दिवस किस दिन मनाया गया? ये मनाया गया था 12 नवंबर को। केंद्रीय इस्पात मंत्रालय द्वारा चुने गए 12 आइकनों की सूची में बिहार से कौन है? तो यह शिव शिव दसिया कुंवर। हाल ही में पीसी मोदी को राज्यसभा का नया महासचिव नियुक्त किया गया है। इससे पहले वे निम्न में से किसके अध्यक्ष थे? तो सीबीडीटी के थे। केंद्र राज्य केंद्र द्वारा उत्तर भारत में सबसे बड़ा हिमीकृत विड़ी केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है पूर्णिया में। जस्टिस आदित्य कुमार महापात्र ने हाल ही में इनमें से किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो ओडिशा हाई कोर्ट में शपथ ली है। भारत की पहली हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट में बिहार का रैंक क्या है? तो यह है पच्चीसवां। हाल ही में किस भारतीय शिपयार्ड ने परमाणु भारतीय नौसेना को चौथी स्कॉर्पियन पनडुब्बी वेला की सुपुर्दगी की है? तो ये मझगांव डॉकयार्ड ने दिया है उसको। बिहार के उस निर्माता का नाम बताइए जिसकी फिल्म द स्कॉटलैंड को ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया था। तो ये है मनीष वात्सल्य। हाल ही में एनपीसीआई भारत बिलपे ने निम्न में से किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई है? तो यह चौंसठवां संविधान संशोधन बिल था। निम्न में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो स्थानीय समुदाय में आत्मविश्वास को नहीं जगाना। जगाना होता तो सही होता, लेकिन प्रश्न ही देख लीजिए, ये हिसाब किताब है। वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख कौन है? तो यह है रेखा शर्मा। भारत सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज्य के कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया। यह पुरस्कार दिया गया था, तो ये दिया गया था सभी चीज़ों में दिया गया था, इनमें से एक से अधिक होगा। बहुत सारी फसलों में बिहार ने अच्छा काम किया था। भारत में खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है?
तो खाद्यान्नों का निर्यात नहीं है, बाकी चीज़ें तो है ही। भारत में राजस्व घाटे से क्या तात्पर्य है? तात्पर्य है कि भारत सरकार को अपने उन व्ययों को के वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का मूल उद्देश्य है? तो सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र इसका मतलब होगा। राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए कर लेते हैं विचार। तो देखिए, यह केवल राज्य सूची और समवर्ती सूची में वर्णित विषयों के संबंध में ही मानवाधिकारों के उल्लंघन की जांच कर सकता है। संविधान संशोधन विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, इसमें भी केवल एक यही सच होगा, इसी को देख लेते हैं। संविधान संशोधन विधेयक प्रत्येक सदन के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने निम्नलिखित में से किसे संविधान का हृदय और आत्मा माना है? तो ये माना है संवैधानिक उपचार का अधिकार को। निम्नलिखित में से कौन सा निर्देश संविधान के भाग फोर के बाहर है? तो देखिए, इसमें तीनों ही बाहर है। सेवाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के दावे ये नहीं है। मातृभाषा में शिक्षा ये भी नहीं है। और हिंदी भाषा का विकास ये भी नहीं है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शामिल हैं? तो देखिए, शामिल प्रावधान को अगर हम लोग देखें तो वे लक्ष्य और उद्देश्य जो समाज को अपनाने चाहिए, बिल्कुल ये भी है। मूल अधिकारियों के अतिरिक्त ऐसे अन्य अधिकार जो व्यक्तियों को मिलने चाहिए, ये भी सही है। वे नीतियाँ जिन्हें सरकार को अपनाना चाहिए, बिल्कुल ये तीनों ही उसमें शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सी उत्प्रेषण रिट की उपयुक्त परिभाषा है? तो देखिए, क्या परिभाषा है कि न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय या प्राधिकारी को उसके समक्ष लंबित मामलों को उच्चतर न्यायालय या प्राधिकारी को हस्तांतरित करने का आदेश देता है। लोकतंत्र में अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से सही है? तो देखिए, तीनों ही सही लग रहा है। लोकतंत्र की निरंतरता बनाए रखने के लिए अधिकारों का होना आवश्यक है। अधिकार बहुसंख्यकों के उत्पीड़न से अल्पसंख्यकों की रक्षा करते हैं। अधिकार व्यक्तियों के समाज द्वारा मान्यता प्राप्त तर्कसंगत दावे हैं। सही है, तीनों ही सही है। वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निम्नलिखित में से कौन से सम्मिलित हैं? तो देखिए, तो हड़ताल का अधिकार नहीं है, कहीं पर भी हड़ताल का अधिकार नहीं है। समाचार पत्र पूर्व सेंसरशिप लागू करने के विरुद्ध अधिकार, बिल्कुल ये सही है, विरुद्ध अधिकार है। समाचार पत्र पर पूर्व सेंसरशिप लगाने के विरुद्ध अधिकार है। मौन रहने की स्वतंत्रता का भी अधिकार है। जबरदस्ती स्टेट किसी से कुछ बुलवा नहीं सकता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद अच्छा, एक और देखते हैं, ऊपर प्रश्न हमारा छूट रहा था। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। ठीक है, इसको देख लेते हैं, इसमें कौन सा सही है। देखिए मूल अधिकार तो अमेरिका से लिया गया था, बाकी देखें तो राज्य के निदेशक तत्व है आयरलैंड से लिए गए हैं, और सरकार का मंत्रिमंडलीय मंत्रिमंडलीय स्वरूप है ब्रिटेन से लिया गया है। संघीय व्यवस्था ही वहाँ क्या बोलते हैं, ये जो कैबिनेट की जो व्यवस्था है ना, वहीं से इंग्लैंड से इसको एक तरह से इम्पोर्ट किया गया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद ट्वेंटी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए ये दोनों ही नहीं होगा, ना तो एक होगा ना ही दो होगा, तो देखने की ज़रूरत ही नहीं है उसको। आगे बढ़ते हैं। संविधानवाद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है? यह इस सिद्धांत को निर्दिष्ट करता है कि सरकार अपनी अधिकारिता एक मूलभूत कानूनी निकाय से प्राप्त करती है तथा इसी के द्वारा सीमित भी होती है। इसका ये मतलब हुआ। आगे देखते हैं, रिट क्षेत्राधिकार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए इसमें केवल तीन सही है कि अधिकार परीक्षा रिट की मांग गैर पीड़ित व्यक्ति द्वारा की जा सकती है। निम्नलिखित में से किन्हें संविधान की अंतरात्मा के रूप में वर्णित किया गया है? तो मूल अधिकार और राज्य के नीति निदेशक तत्वों को किया गया है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत सूर्य है, स्वाभाविक है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का ह्रास किसमें होता है? तो रूपांतरण से, एक से दूसरे में जाएगा तो दस परसेंट का नियम लग जाता है। हरे पौधे सूर्य प्रकाश को किसमें बदलते हैं? तो रासायनिक ऊर्जा में। पादपों से शाकाहारी जीवों में कितनी ऊर्जा पहुंचती है? दस परसेंट का नियम है ना, दस परसेंट पहुंचती है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव कैसे होता है? तो एक दिशात्मक होता है, हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में विभिन्न रासायनिक तत्वों का प्रवाह कैसे होता है? तो चक्रीय होता है। देखिए मतलब एक दूसरे में घूमता फिरता रहता है। ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत कौन सा होता है? तो यह है सौर विकिरण। अवसादी चक्र में किसका प्रवाह होता है? तो खनिजों का होता है। खाद्य श्रृंखला की प्रत्येक कड़ी क्या कहलाती है? तो पोषण स्तर बोलते हैं हर लेवल को। हरे पादप भोजन श्रृंखला के किस स्थान पर होते हैं? तो प्रारंभ में होते हैं। जीवों के मध्य भोजन प्राप्त करने के निश्चित पोषण क्रम को क्या कहते हैं? खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। जीवों में ऊर्जा का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? तो ये खाद्य श्रृंखला से होता है। इसका स्थानांतरण किससे होता है? खाद्य श्रृंखला से। एकाधिक खाद्य श्रृंखलाओं के किसी स्तर पर मिलने से क्या बनता है? तो खाद्य जाल बनता है। खाद्य श्रृंखला के अंतिम सिरे पर कौन होते हैं? तो ये होते हैं अपघटक। ओरण किसे कहते हैं? तो पवित्र पर्वत को ओरण बोलते हैं, ठीक है ना, पवित्र पर्वत को ओरण बोलते हैं। क्षारीय मिट्टी में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? देखिए ये इनमें से चारों नहीं होगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या बोलते हैं इसको। विश्व जैव विविधता संरक्षण से कौन संबंधित है? तो यह है नगोया प्रोटोकॉल, नगोया जापान में है। जैव विविधता संरक्षण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने कितने प्रतिशत भूमि का लक्ष्य रखा है? तो ये रखा है सत्रह परसेंट पर, सत्रह परसेंट का।
भारत की संकटग्रस्त पादप प्रजाति कौन सी है? तो यह चंदन है, इसलिए चंदन की लकड़ी का तस्करी मना है। पश्चिम घाट के सघन सदाबहार वनों को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं सोलह। क्या बोलते हैं उनको? तो इनको बोलते हैं सोलह। स्वच्छ जल समुदाय में लैंटिक आवास का उदाहरण है, तो यह झरना और नदी। गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? मानसून वन बोलते हैं। भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी। कपास उगाने के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो यह काली मिट्टी। ऊंचे क्षेत्रों में लेटराइट मृदा की रचना होती है, तो ये अम्लीय होती है, ठीक है ना। लगातार बारिश होने से ना वो क्षारीय लवणीय घट जाता है, वो तो लवणीय हो जाता है। लेटराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप में पाई जाती है मालाबार तटीय क्षेत्रों में। खरीफ की फसल काटी जाती है नवंबर के प्रारंभ में। लंबे रेशे फसलें कौन सी होती है? लंबी रेशे फसलें कौन सी होते हैं? तो ये कपास, सन और जूट जो है ना, ये लंबी रेशे फसलें होते हैं। दालचीनी पेड़ के किस भाग से एकत्र की जाती है? छाल होता है, आप देखेंगे तो ये छाल होता है दालचीनी। नाम दालचीनी है, न उसमें दाल होती है न चीनी होती है। सागवान बहुत ज़्यादा मात्रा में कहाँ पैदा होता है? यह होता है मध्य भारत में। मसालों का बगीचा उपनाम से प्रसिद्ध राज्य है, तो यह केरल। किस राज्य को भारत वर्ष का चीनी का कटोरा कहा जाता है? यह कहा जाता है उत्तर प्रदेश को। भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? यह है उत्तर प्रदेश। त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? यह आता है गंडक से। भारत में किस राज्य को चावल का, भारत का, का चावल का कटोरा वो कहते हैं? तो ये कहते हैं आंध्र प्रदेश को। गन्ने का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। गेहूं भी उत्तर प्रदेश ही करता है। किस पेड़ में से हमें कुनैन प्राप्त होता है? तो सिनकोना से। भारत में ईख कितने माह में परिपक्व होता है? तो बारह माह लग जाता है, एक साल में ईख परिपक्व होता है। भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो यह पश्चिम बंगाल। भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में है? यह है पश्चिम बंगाल में। महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री कब नियुक्त किया गया? घोषित किया गया, नियुक्त किया गया, दोनों अलग हिसाब किताब है। अठारह सौ अंठावन का हिसाब किताब था वो। निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को किस अधिवेशन की अध्यक्षता जे एल नेहरू द्वारा की गई थी? तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। निम्नलिखित युग में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो अजमेर कुवत उल इस्लाम ये सुमेलित नहीं है। जैसे जौनपुर में अटाला मस्जिद, मालवा में जहाज महल, गुलबर्गा गुलगढ़ गुलबर्गा में है जामा मस्जिद। निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए हिंदी भाषा का प्रयोग किया? तो ये किया था रामानंद ने। उत्तर भारत में जैन धर्म के प्रमुख केंद्र थे तो उज्जैन एवं मथुरा उस समय थे, पुराने समय की बात है। मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? वीणा बजाते थे वो।
सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख किस अभिलेख में है? तो यह हाथी गुम्फा अभिलेख में। बसीन की संधि कौन से आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित है? यह प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से। किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की? तो अमृतसर अधिवेशन 1908 में। कैबिनेट मिशन 1946 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो ये गलत यह है कि गांधी जी ने कैबिनेट मिशन का सर्वाधिक विरोध किया था, ये गलत है। निम्नलिखित में से किस राजवंश का उल्लेख संगम साहित्य में नहीं है? कदम का नहीं है। अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ खोली थी? मछलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम भी इसी को बोलते हैं। भारतीय संघ में विलय के लिए इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर करने वाला कौन सा रियासती राज्य था? यह था बीकानेर। पहले ये जाने वाला था पाकिस्तान के साथ, तो फोर्सफुली से साइन करवाए गए थे। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? तो अहमदिया आंदोलन, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये जो मिलान है ना ये गलत है। बाकी सही है अभिनव भारत, वी डी सावरकर, आत्मीय सभा, रा, राजा राममोहन राय और Asiatic Society of Bengal, William Jones. निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ये जहांगीर जो है ना, बल्ख का युद्ध, ये सही नहीं है। बाकी बाबर खानवा का युद्ध, हुमायूं चौसा का युद्ध, अकबर हल्दीघाटी का युद्ध सही है। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ? तो जिसके कारण नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ। तो ये था स्वदेशी आंदोलन चलाने के मुद्दे पे ये विभाजन हुआ था। 1907 में सूरत स्प्लिट हुआ था। मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे, तो ये चगतई तुर्क थे। ये चरताई लिखा हुआ है, एक ही चुगतई तुर्क भी होगा तो गलत नहीं होगा। किस वर्ष को गांधी जी ने मौन वर्ष कहा है? तो 1926 को। स्वराज पार्टी के सचिव थे मोतीलाल नेहरू। मुगल मनसबदारी व्यवस्था के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए पहला और तीसरा सही है। जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते थे और मनसबदारों के तीन वर्ग थे। ये पहला और तीसरा इसमें सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गांधी जी गांधी दास पैक्ट का हिस्सा नहीं था? तो देखिए इसमें तो इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक वाला ऑप्शन के थ्रू जाएंगे क्योंकि बहुत सारे आप देखेंगे ना तो कंट्रोवर्शियल कई सारे स्टेटमेंट्स है, तो ऐसे प्रश्न आपको पता ही चल जाएगा। किस अधिनियम के ने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया था? तो ये था उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत शासन अधिनियम 1935 के संदर्भ में गलत है? तो देखिए गलत इसमें है कि देखिए इसने ये तो सही है कि इसने अखिल भारतीय संघ की स्थापना की, सही है। इसने भारतीय शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन द्वारा स्थापित भारत परिषद को समाप्त किया, ये भी सही है। इसने 321 धाराएं और 10 अनुसूचियां थी, ये भी सही है। इसने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया, नहीं ये गलत है। अभी हमने देख चुके हैं कि ये आगे बढ़ते हैं। वर्ष 1946 के अंतिम अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कौन सा विभाग प्रदान किया गया था? तो खाद्य एवं कृषि मंत्री थे वो। वर्ष 1946 के अंतरिम सरकार में उद्योग एवं नागरिक आपूर्ति विभाग का पदभार किसे दिया गया था? यह दिया गया था जॉन मथाई को। स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में विदेश मामलों का पदभार किसे दिया गया था? यह दिया गया था जवाहरलाल नेहरू को। स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में गृह मंत्रालय का पदभार किसे दिया गया था? यह दिया गया था वल्लभ भाई पटेल को। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था 9 से 23 दिसंबर को हुआ था ये पहला सत्र। संविधान सभा एक दलीय देश का एक दलीय निकाय है निकाय है, सभा है कांग्रेस है और कांग्रेस है भारत है। यह कथन किसका है? यह ग्रेविले ऑस्टिन का। भा, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में श्रम मंत्रालय का पदभार किसे दिया गया था? जगजीवन राम को दिया गया था। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। सबसे बुजुर्ग वही थे। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे चुना है? तो बी एन राय को। वर्ष 1946 में संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा पेश किया गया था? ये पेश किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। स्वतंत्रता बाद संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी हो गई थी? दो सौ निन्यानवे हो गई थी। बिहार बंगाल से कब अलग हुआ? 1912 में अलग हुआ। बिहार 22 मार्च को हम लोग बिहार दिवस मना लेते हैं, यही हिसाब किताब है। चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? जयप्रकाश नारायण नहीं थे चंपारण में। भारतीय संविधान में राष्ट्रीय गीत को कब अपनाया गया? 24 जनवरी 1950 को। तिनकठिया पद्धति सर्वाधिक प्रचलित थी चंपारण में। संविधान सभा निर्माण में कितने रुपए का खर्च हुआ था? यह हुआ था चौंसठ लाख रुपया। संविधान सभा में संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे तो ये थे जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा में संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे तो ये थे जवाहरलाल नेहरू। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी या बीमारियाँ एक उत्परिवर्तित जीन के कारण होती है? तो देखिए, हीमोफीलिया, सिकुल या सेल एनीमिया और थैलसीमिया, ये तीनों ही होती है इससे। श्वेत कोयला किसे कहा जाता है? तो जल विद्युत को। निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सबसे कम चालक है? तो यह सीसा। टेनिस गेंद के समतल की अपेक्षा ऊँची चोटियों पर अधिक उछलने का क्या कारण है? तो कम घनत्वीय वायु, वायु भी फ्रिक्शन देती है ना, तो ऊपर वायु नहीं होता है। यदि किसी गतिमान वस्तु का वेग डेढ़ गुना बढ़ा जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा, तो वो सवा दो गुना बढ़ जाएगी वो, ठीक है ना, उसका कैलकुलेशन है, सिंपल है, सवा दो गुना बढ़ जाएगी। इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है? तो यह है हैजा। निम्न में से कौन सा ग्राफीन के बारे में सही नहीं है? तो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर ये नहीं होता है उसका। ली फाई के लिए गलत कथन कौन सा है? तो यह यह एक वायर कनेक्शन है।
सबसे बड़ा अणु कौन सा है जो मानव तन का एक हिस्सा है? तो यह गुणसूत्र वन। निम्नलिखित में से किसे स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है? तो मेसियर सिक्सटीन को। कितना कुल ऑक्सीजन और रक्त शरीर में, में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? तो 20 परसेंट इस्तेमाल कर लेते हैं। आँख का कौन सा भाग आँख के रंग का निर्धारण करता है? तो ये करता है आइरिस। आइरिस है ना, उसका निर्धारण करता है। फसल संयंत्र का कवक रोग निम्न में से कौन सा है? तो यह कपास का विल्ट। टेलीफोन या एसटीडी कॉल की सुविधा किस उपग्रह की सहायता से उपलब्ध कराई गई? इंसेक्ट टू बी से। ट्रिटोन किस ग्रह का उपग्रह है? तो यह है वरुण का। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है तो यह धूलकण। मेन कारण धूलकण ही है। चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक है तो यह गाउस। चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक क्या है? तो यह होगा गाउस। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को। गुणसूत्र का बाहरी आवरण क्या कहलाता है? यह कहलाता है pellicle. Ten flash points twenty years नामक पुस्तक किस वरिष्ठ कांग्रेसी नेता ने लिखी है जो दिसंबर 2021 में रिलीज होगी? तो ये लिखा है मनीष तिवारी ने। नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य, शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021-22 हाल ही में लॉन्च किया है। इस सूचकांक में सबसे ऊपर कौन सा शहर है? तो ये सबसे ऊपर है शिमला। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने श्रम ब्यूरो चंडीगढ़ द्वारा किए जा रहे घरेलू कामगारों पर पहले अखिल भारतीय सर्वेक्षण को झंडी दिखाकर शुरू किया है? तो ये किया है केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने। कच्चे तेल की कीमत को स्थिर रखने के उद्देश्य से भारत अपने सामरिक भंडार से कितने लाख बैरल कच्चा तेल निकालेगा? पचास लाख बैरल कच्चा तेल निकालेगा। हाल ही में पांचवीं विश्व congress on disaster management W C D M चौबीस से सत्ताईस नवंबर को भारत के किस शहर में आयोजित की गई? तो ये की गई थी दिल्ली में। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने थीम आधारित tourist circuit train Bharat Gaurav शुरू करने की घोषणा की है? तो IT एवं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसको शुरू किया है। हाल ही में पूर्व सैनिक तानाशाह चुन डू हान का नब्बे वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस देश के पूर्व सैनिक तानाशाह थे? दक्षिण कोरिया के सैनिक तानाशाह थे वो पहले। हाल ही में नौसैनिक डॉकयार्ड मुंबई में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में भारतीय नौसेना में निम्न में से किस जहाज को शामिल किया गया है? आईएनएस विशाखापत्तनम को। हाल ही में केंद्रीय मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला द्वारा भुवनेश्वर में विश्व साहित्य दिवस पुरस्कार प्रदान किए गए। इस पुरस्कार समारोह में किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार जीता है? ये जीता है आंध्र प्रदेश ने। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने मेघालय में केंद्रीय हिंदी संस्थान के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन किया है? तो ये किया है केंद्रीय शिक्षा, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। तो चलिए अभी हमने 300 प्रश्नों को देखा है।
बाकी की जो भी बकवास बातें थी ये मैंने इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है और आप बस यहाँ से जो है ना, मैं इतने प्रश्न मैंने करा दिए हैं और ये सारे प्रश्न बहुत खास हैं। प्रश्न यहीं से आएगा, यहीं के अलावा और कहीं से नहीं आएगा। और 2000 क्वेश्चन है ना, करंट के भी मैं जल्द ही करा दूंगा, दो से तीन दिन में 2000 प्रश्न करंट के क्वेश्चन में करा दूंगा। सिंपल तरीके से कराऊंगा, कोई हाई फाई नहीं, तेज़ी से बोल के कराऊंगा। आप लोग अपने अनुसार से उसको पूरा कर लीजिए, प्रश्न नहीं छूटेगा। जितने लोग देख रहे हैं मेरे चैनल को, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। मैंने पहले भी क्वेश्चंस निकाले थे, लेकिन अब चूँकि कंपटीशन का लेवल बढ़ चुका है इसलिए मेरी मेहनत भी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। तो आप लोग इसको देख लें और काफ़ी दिया है मैंने। रिवीजन के लिए अभी आपको प्रॉपर टाइम मिले, इस हिसाब से मैंने एक्स्ट्रा वीडियोस डालना अभी कम कर दिया है, बंद नहीं किया, बहुत कम कर दिया है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। धन्यवाद।